दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बिहार के टॉप बड़ी न्यूज को देखेंगे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और साथ ही हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली और बड़ी खबर से। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में 12 जुलाई तक होगी प्रचंड बारिश और वज्रपात, मौसम विभाग ने जारी किया अलर्ट। जी देखिए, मौसम विभाग ने बिहार में 9 से 12 जुलाई तक उत्तर बिहार के जिलों में भारी से अति भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। साथ ही राज्य के अधिकतर जिलों में मेघ गर्जन, वज्रपात के साथ ही बिजली चमकने की भी संभावना जताई है। इस अलर्ट के बाद आपदा प्रबंधन विभाग ने जिलों को निर्देश दिया है कि सभी अधिकारी मुस्तैद रहे, लोगों के बीच समय समय पर अलर्ट भेजे ताकि आम लोगों के साथ किसान भी सतर्क रहे। भारत मौसम विभाग ने कहा कि मानसून ट्रप लाइन अपने सामान्य स्थान से दक्षिण में जैसलमेर, कोटा, शिवपुरी, सिद्धि, बालासोर होते हुए बंगाल के खाड़ी तक प्रभावी है, लेकिन इसके अपने वर्तमान स्थान से उत्तर दिशा की ओर खिसक कर बिहार से गुजरने की पूरी संभावना है, जिसके प्रभाव से राज्य में 9 से 12 जुलाई के दौरान उत्तर बिहार के जिलों में अति से अति भारी वर्षा की प्रबल संभावना है। साथ ही राज्य के अधिकांश जिलों में मेघ गर्जन, वज्रपात के साथ ही बिजली चमकने भी की संभावना है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में बंद होगा ऑनलाइन जुआ व गेमिंग, बिहार पुलिस ने सौ से अधिक ऐप पर प्रतिबंध लगाने का दिया प्रस्ताव। जहाँ देखिए, बिहार पुलिस ने कथित रूप से मनी लॉन्ड्रिंग और देश की वित्तीय सुरक्षा के लिए खतरा बनी सौ से अधिक जुआ, गेमिंग और ऋण देने वाली ऐप पर प्रतिबंध लगाने का प्रस्ताव इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय को दिया है। आर्थिक अपराध इकाई के एडीजी नैयर हसनैन खान ने बताया कि हाल ही में एमईटीवाई से संपर्क कर सौ से अधिक ऐसे ऐप पर प्रतिबंध लगाने का आग्रह किया है। यह ऐप सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम की धारा उनहत्तर का उल्लंघन कर रहे हैं। ऋण देने वाले ऐसे ऐप के जरिए बहुत कम रकम उधार लेने वाले लोगों से जबरन वसूली और उत्पीड़न की कई शिकायतें मिली है। उन्होंने बताया कि अभी हाल ही में अरवल, फुलवारी शरीफ, औरंगाबाद और जमुई में इन ऐप और उनसे जुड़े लोगों के खिलाफ कई प्राथमिकी दर्ज की गई है। बड़े खबर में देखिए, कांवरियों को निःशुल्क भोजन कराएगा अन्नपूर्णा की रसोई, जरूरतमंदों को मिलेगा भोजन। जब देखिए, सावन में कांवरियों को अन्नपूर्णा की रसोई निःशुल्क भोजन कराएगा। शनिवार से सोमवार तक रसोई की गाड़ी गरोल में रहेगी। अन्य दिन वह पहले से निर्धारित जगहों पर जरूरतमंदों को भोजन कराएगी। मारवाड़ी युवा मंच ने इस सावन से इसकी पहल की है। वैसे यह गाड़ी पिछले कई माह से शहर में घूम घूम कर जरूरतमंदों को भोजन करा रही थी, लेकिन सावन में प्रत्येक सप्ताह दो दिन कांवरियों मार्ग में रहकर शिव भक्तों को भोजन कराएगी। भोजन की गाड़ी में ऑटोमेटिक रोटी बनाने की मशीन लगी है। लोगों को गर्म रोटी और सब्जी और पानी उपलब्ध कराया जाता है। रसोई के संचालन के लिए तीन स्टाफ गाड़ी पर रहते हैं। और देखिए, सप्ताह में छह दिन तक यह गाड़ी लोगों को निःशुल्क भोजन कराएगी। इस कार्य में गणेश फाउंडेशन का भी सहयोग प्राप्त है। इस गाड़ी से एक बार में तीन सौ लोगों के भोजन कराने की सुविधा है। जानकारी के अनुसार सोमवार को रेलवे स्टेशन, मंगलवार को इमली चट्टी, बुधवार को गंगा पेट्रोल पंप अखड़ा घाट, गुरुवार को राम किशन मिशन बेला, शुक्रवार को अहियापुर, शनिवार को गरोल और रविवार को भी गरोल में खाना खिलाएगी।
बड़े खबर में देखिए, भागलपुर से वंदे भारत चलाने का बोर्ड को भेजा गया प्रस्ताव। अगरतला राजधानी ट्रेन के परिचालन की भी चल रही है बात। गोड्डा से भागलपुर रेलखंड का निरीक्षण करते हुए भागलपुर रेलवे स्टेशन पहुंचे पूर्व रेलवे जीएम अमर प्रकाश द्विवेदी ने कहा कि वंदे भारत एक्सप्रेस का भागलपुर से चलाने का प्रस्ताव है। इसके रैक का प्रोडक्शन तेजी से किया जा रहा है। राजधानी एक्सप्रेस के भागलपुर से चलाने की बात पर उन्होंने कहा कि अगरतला एक्सप्रेस को भागलपुर से होकर चलाने का प्रस्ताव बोर्ड को भेजा गया है और यह प्रस्ताव मेरे आने से पहले ही भेजा गया है। बड़े खबर में देखिए, राजगीर में मलमास मेला की भव्य तैयारी, देश विदेश के श्रद्धालु होंगे शामिल। जब देखिए, बिहार के राजगीर में मलमास मेला लगने जा रहा है। इसमें देश और दुनिया से तीर्थ यात्री शामिल होंगे। श्रद्धालुओं और सैलानियों को यहाँ कई सुविधाएं दी जाएगी। इन्हें पहली बार फ्री वाईफाई की सुविधा दी जाएगी। इसके अलावा कई और सुविधा मिलने वाली है। मलमास मेला 18 जुलाई को लगने वाला है। इसमें ब्रह्मकुंड व सप्तधाराओं में स्नान का विशेष महत्व है। देश के साथ ही विदेशों से भी श्रद्धालु आकर यहाँ स्नान के साथ ही पूजा पाठ करते हैं। कई श्रद्धालु यहाँ के सभी कुंडों में पूरे विधि विधान से स्नान व पूजा पाठ करते हैं। इस मेले में साधु संतों की टोलियां स्नान करती है। लोगों की मान्यता है कि भगवान ब्रह्मा के पुत्र राजा बसु ने इस पवित्र स्थल पर महायज्ञ कराया था। इसमें उन्होंने 33 कोटि देवी देवताओं को आमंत्रण दिया था, लेकिन भूल होने की वजह से काग महाराज को वह न्योता देना भूल गए थे। इसी वजह से वह यज्ञ में शामिल नहीं हो सके थे। इसके बाद इस मेले के दौरान काग यानी कौवा नहीं आते हैं। मलमास में राजगीर बैकुंठ धाम बन जाता है। इसी दौरान 33 कोटि देवी देवताओं का राजगीर में निवास होता है। बड़े घर में देखिए, सावन के पहले सोमवार कल सुल्तानगंज से जल चढ़ाने के लिए चालीस हजार से अधिक कांवरिया बाबा धाम रवाना। जहाँ देखिए, सावन के पहले सोमवार पर जल अर्पण की मनोकामना को लेकर शनिवार को सुल्तानगंज से चालीस हजार से अधिक कांवरिया बाबा धाम के लिए रवाना हुए। पवित्र उत्तर वाहिनी गंगा घाट पर सुबह से दोपहर तक बोलबम के जयकारे लगाते हुए आज गैवी नगरी से बाबा धाम के कांवरिया रवाना हुए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सावन सोमवारी का पहला व्रत 10 जुलाई को है। इस दिन रवि नामक सुंदर योग बन रहा है और पंचक काल भी समाप्त हो रहा है। साथ ही गुरु और चंद्रमा के राशि में होने वाले राजकेसरी नामक शुभ योग भी बन रहा है। इससे सावन का पहला सोमवारी का महत्व बढ़ गया है। इसके साथ ही पुरुषोत्तम मास के स्वामी श्री हरि और इसके सावन में हरि और हर दोनों की कृपा प्राप्त करने का शुभ संयोग बन रहा है। बड़े में देखिए, श्रावणी मेला में श्रद्धालुओं की सुविधाओं के लिए 1700 पुलिसकर्मी होंगे तैनात। मोबाइल पर की बात को होगी कार्रवाई। देखिए, मुजफ्फरपुर जिले में श्रावणी मेला शुरू होते ही जिले के कंवरियों में काफी उत्साह देखने को मिल रहा है। पहलेजा से पचासी से नब्बे किलोमीटर की दूरी तय करके बाबा गरीबनाथ पर जल अभिषेक करने आने वाले श्रद्धालुओं को कोई परेशानी नहीं हो, इसके लिए जिले में 1700 पुलिस कर्मियों को तैनात किया गया है। इसमें 100 जवान, 400 पुलिस पदाधिकारी, 200 होमगार्ड व चौकीदार की तैनाती की गई है। एसएसपी राकेश कुमार व सिटी एसपी अरविंद प्रताप सिंह ने श्रावणी मेले में ड्यूटी करने वाले पुलिसकर्मियों को शनिवार को डीएन स्कूल में ब्रीफिंग की। इसी दौरान पुलिसकर्मियों को कैसे सेवा की भावना के साथ अपनी ड्यूटी को निभाना है, इसकी जानकारी दी गई। ड्यूटी में तैनात पुलिसकर्मियों को मोबाइल पर बातचीत करने व मोबाइल पर किसी तरह की एक्टिविटी करने पर पूरी तरह से रोक रहेगी।
पुलिस कर्मियों को इमरजेंसी की स्थिति में ही मोबाइल का इस्तेमाल करना है। उनको बातचीत करने के लिए शहर में चौदह पॉइंट पर मैन पैक वायरलेस सिस्टम लगाया गया है। वह तीन पॉइंट आरडीएस कॉलेज, जिला स्कूल मैदान व मंदिर परिसर के आसपास स्टैटिक वायरलेस सिस्टम लगाया गया है। बड़ी खबर में देखिए, ट्रेन के एसी चेयर कार का किराया 25 प्रतिशत तक घटेगा। जहाँ देखिए, सरकार ने सभी ट्रेनों की एसी चेयर कार और एग्जीक्यूटिव श्रेणी में 25 फ़ीसदी तक किराया कम करने का फैसला किया है। युक्ति संगत किराया नीति के तहत ट्रेनों में यात्रियों की क्षमता के अनुसार मूल किराया पाँच से पच्चीस प्रतिशत तक कम किया जा सकेगा। यह जोनल रेलवे के अधिकार क्षेत्र में होगा। रेलवे बोर्ड ने सभी जोनल रेलवे को इस बाबत दिशा निर्देश जारी किए हैं। इनके अनुसार वंदे भारत, शताब्दी अनुभूति, विस्टाडोम कोच वाली सभी ट्रेनों के चेयर, एसी कार व एग्जीक्यूटिव श्रेणी में किराया कम करने की जरूरत है। किराए में आरक्षण शुल्क, सुपरफास्ट सरचार्ज, जीएसटी जैसे अन्य शुल्क यथावत रहेंगे। वहीं जो यात्री पहले टिकट बुक कर चुके हैं उन्हें लाभ नहीं मिलेगा। अधिकारी ने कहा कि जोनल रेलवे तीस दिन के दौरान पचास प्रतिशत से कम यात्री क्षमता वाली ट्रेनों के आधार पर चयन करेंगे। बड़ी खबर में देखिए, विद्यालय अवधि में ऑनलाइन देखिए मास्टर जी तो होगी कार्रवाई, बिना सूचना गायब मिले 26 शिक्षकों के वेतनों पर लगी रोक। यदि देखिए विद्यालय अवधि में फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप सहित किसी तरह की सोशल साइट पर सक्रियता शिक्षकों को भारी पड़ सकती है। अपर मुख्य सचिव के आदेश पर विभाग की ओर से कहा गया है कि शिक्षक विद्यालय अवधि में मोबाइल का उपयोग इमरजेंसी कॉल या शैक्षणिक गतिविधियों के लिए ही करेंगे। वर्ग कक्षा में बैठकर व्हाट्सएप, शॉर्ट वीडियो या रील्स देखने से बचे। विभागीय आदेश में कहा गया कि एक जुलाई से स्कूलों का निरीक्षण चल रहा है तो शिक्षकों की उपस्थिति भी बढ़ी है। अधिकांश शिक्षक निष्ठापूर्वक काम कर रहे हैं, लेकिन अब भी कुछ शिक्षकों के बारे में शिकायत मिल रही है कि वे वर्ग कक्षा में बच्चों को टास्क देकर खुद मोबाइल पर व्यस्त हो जा रहे हैं। ऐसे में जांच में पकड़े जाने पर उनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। देखिए, मुजफ्फरपुर में स्कूलों में निरीक्षण में बगैर सूचना के गायब रहने वाले शिक्षकों के खिलाफ जिला स्तर से लगातार कार्रवाई हो रही है।
है।
शुक्रवार को अनुपस्थित मिले छब्बीस शिक्षकों के वेतन पर जिला शिक्षा पदाधिकारी ने रोक लगा दी है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में इसी महीने पहले छह दिन में तिरासी लाख का चालान, पटना में ट्रैफिक रूल तोड़ने वालों पर सख्ती। यह देखिए, पटना में ट्रैफिक नियमों का उल्लंघन करने वालों पर सख्ती बरती जा रही है। स्मार्ट सिटी के द्वारा संचालित आईसीसीसी के कैमरों से ट्रैफिक नियमों को तोड़ने वाले लोगों पर पैनी नजर रखी जा रही है।
है।
देखिए, उसका ऑनलाइन चालान काटा जा रहा है। बस जुलाई महीने में पहले छह दिन में तिरासी लाख सतासी हजार रुपए का चालान काटा गया है।
है।
No helmet, wrong way, triple riding, red light crossing और हाई स्पीड कुल मिलाकर जुलाई महीने में पहले छह दिन में कुल पैंतालीस हजार एक सौ उनचालीस व्यक्तियों को चिन्हित किया गया है, जिसमें से कुल आठ हजार तीन सौ उनहत्तर चालान को पुलिस द्वारा वेरीफाई किया गया है। सबसे ज्यादा चालान नो हेलमेट वालों को काटा गया है।
है।
आपको बता दें कि नो हेलमेट वाले कुल तैंतीस हजार एक सौ इकसठ व्यक्तियों को चिन्हित किया गया है। इसमें से कुल आठ हजार दो सौ छत्तीस चालान को पुलिस की ओर से वेरीफाई किया गया है। इसके बाद red light crossing, wrong way और ट्रिपल राइडिंग का उल्लंघन करने वाले लोगों के चालान कटने की संख्या है।
सबसे कम चालान हाई स्पीड को लेकर काटा गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि integrated command and control centre से एकीकृत किए गए कैमरे के द्वारा कमांड सेंटर में बैठे ट्रैफिक पुलिसकर्मी पूरे पटना की ट्रैफिक व्यवस्था पर पैनी नजर बनाए हुए हैं। पटना के विभिन्न जगहों पर जैसे कि जेपी गोलंबर, डाक बंगला, बारकासगंज तिराहा, Buddha colony, income tax, exhibition road, Bhattacharya road, DC entry, Sabhyata Dwar, LCT Ghat, PSC Makhdumpur, Atal Path, Golambar एवं अन्य जगहों से चालान काटे जा रहे हैं। घर में देखिए बिहार के खजानों को भरने के लिए नीतीश सरकार ने लागू किया एक और टैक्स, अब हर महीने देना होगा नया कर। ज्यादा देखिए बिहार के खजानों को भरने के लिए राज्य सरकार अब आम लोगों पर एक नई किस्म का टैक्स लगाई है। बिहार के लोगों को अब वाटर चार्ज टैक्स देना होगा। यह शुल्क प्रदेश के लोगों को अब पानी के उपयोग के बदले देना होगा। पटना नगर निगम क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले दो लाख अठासी हजार मकान मालिकों से होल्डिंग टैक्स के साथ ही अब प्रति माह चालीस से लेकर डेढ़ सौ रुपये तक का अतिरिक्त वाटर चार्ज शुल्क भी वसूला जाएगा। इसे होल्डिंग टैक्स के साथ जोड़कर सालाना लिया जाएगा। शहर में रहने वाले लोग चाहे जिस स्रोत से जल का उपयोग कर रहे हैं और भी प्रॉपर्टी टैक्स भी देते हैं तो भी उन्हें वाटर शुल्क देना होगा। में देखिए भोजपुरी गायक गुंजन सिंह का बड़ा दावा, कहा इस सीट से लड़ेंगे लोकसभा चुनाव। जब देखिए भोजपुरी फिल्मों और एल्बम के सुपरस्टार गुंजन सिंह के शुक्रवार को नवादा लोकसभा चुनाव लड़ने का ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि वर्षों से नवादा लोकसभा सीट से बाहरी लोग जीतते आ रहे हैं, जिससे नवादा का विकास अधर में लटका है। उन्होंने कहा कि इस बार जनता की मांग है कि नवादा का बेटा ही नवादा का सांसद होगा, जिसको लेकर इस बार के चुनावी मैदान में आया हूं। बता दें कि जब उनसे पूछा गया कि कौन सी पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ेंगे तो उन्होंने कहा कि टिकट मिले या ना मिले, चुनाव हर हाल में लड़ना है और नवादा का विकास करना है। नवादा की जनता का हमें भरपूर समर्थन मिल रहा है और जनता के कहने पर ही चुनाव लड़ने का ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि अभी से ही जनता के हर दुख सुख में खड़ा हूं। मुझे पूरा विश्वास है कि जिस तरह नवादा की जनता अपना प्यार और आशीर्वाद मुझ पर बरसा रहे हैं, हमेशा बना रहेगा और निश्चित रूप से मैं चुनाव जीतने का काम करूंगा। चुनाव जीतने के बाद शिक्षा, स्वास्थ्य, बिजली, सड़क मेरी प्राथमिकताओं में शामिल होगा। वहीं अब देखना होगा कि गुंजन सिंह किस पार्टी की ओर से चुनाव लड़ेंगे। बताते चले कि विगत दो दिन पहले विकासशील इंसान पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता देवज्योति से मुलाकात की थी। इसी मुलाकात के बाद अटकलों का बाजार गर्म हो गया था। कयास लगाए जा रहे थे कि गुंजन सिंह बहुत जल्द वीआईपी के नाव पर सवार हो सकते हैं। वहीं अब गुंजन सिंह के लोकसभा चुनाव लड़ने का भी ऐलान कर दिया है। बड़े कर में देखिए शिक्षक भर्ती नियमावली के खिलाफ ग्यारह बारह जुलाई को विधायकों के घर के आगे प्राइमरी टीचर का घेरा। जहाँ देखिए शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर और शिक्षा विभाग के एसएससी के के पाठक के बीच चल रही तानातानी के बीच सरकार को एक और चुनौती का सामना करना पड़ेगा। ग्यारह और बारह जुलाई को पटना में स्कूली शिक्षकों और शिक्षक अभ्यर्थियों ने प्रदर्शन का ऐलान किया है, जिसके लिए प्राथमिक शिक्षा निदेशक पंकज कुमार ने शिक्षक संगठन द्वारा दिए गए प्रदर्शन के बारे में आवश्यक कार्रवाई के लिए पटना जिला मजिस्ट्रेट को पत्र लिखा है। बता दें कि प्राथमिक शिक्षक संघ ने बिहार राज्य विद्यालय शिक्षक नियोजन में नियुक्ति, स्थानांतरण, अनुशासनात्मक कार्रवाई एवं सेवा शर्त नियमावली दो हज़ार तेईस समेत अन्य मांगे शामिल करने के समर्थन में ग्यारह बारह जुलाई को दो दिनों के लिए सभी विधायकों के आवास पर घेरा डालो डेरा डालो प्रदर्शन करेंगे।
आपको बता दें कि शिक्षा विभाग ने आंदोलन में भाग लेने वाले शिक्षकों पर 2020 के नियमों के अनुसार आचार संहिता के उल्लंघन के लिए कार्रवाई करने का आदेश दिया था।